उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी खैरियत से होंगे। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे विबाका वुमेन्स टी ट्वेंटी के बारे में, जो कि मैच होने वाला है Kenya women versus Nigeria women के दरमियान। इस वीडियो में हम आपको प्लेयर बाय प्लेयर डिटेल में जानकारी देने की कोशिश करेंगे, recent performance, player status, captain, vice captain options, grand league teams आपके सामने बनाएंगे। और दोस्तों आपको बताते चलूं कि इस मैच के फाइनल टीम्स आपको हमारी टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। टेलीग्राम को ज्वाइन करना हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां पर आपको दोस्तों हर मैच के फाइनल टीम्स साथ ही साथ हर ऑफर के बारे में सबसे पहले अपडेट मिलती रहती है। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारा संडे गिव अवे जीतना चाहते हो तो संडे के दिन फाइव विनर्स को मिलेगा हमारी तरफ से पेटीएम कैश, तो आप भी उस लिस्ट में आ सकते हो। आपको करना एक आ, सिंपल सा काम करना है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना कंपलसरी है, वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट करना है, तो आप दोस्तों आ सकते हो हमारे विनर्स के लिस्ट में। तो चलिए दोस्तों अब हम अपने वीडियो को शुरू करेंगे। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दोनों टीम्स के बारे में जानकारी अगर दूं तो लास्ट फाइव फाइव मैच में अगर देखा जाए तो कीनिया वुमेन ने लास्ट फाइव मैच में दोस्तों चार मैच विन किए हैं, जबकि देखा जाए तो नाइजीरिया वुमेन ने सिर्फ दो मैच दोस्तों विन किए हैं। और दोस्तों और एक आपको बात बताते चलूं कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो कीनिया वुमेन की टीम दोस्तों स्ट्रांग टीम है और अभी तक दोनों टीम ने दोस्तों एक ही एक मैच खेला है। तो देखा जाए तो कीनिया वुमेन ने पहले मैच में टॉप क्लास परफॉर्मेंस दिखाई है। तो चलिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे डिटेल में। मेरे प्यारे दोस्तों शुरुआत करेंगे हम यहाँ पर विकेट कीपर ऑप्शन से। तो विकेट कीपर में देखा जाए तो यहाँ पर आपको दो तीन ऑप्शन खेलते हुए नजर आ जाएंगे। दोस्तों अगर बात करेंगे ये तीनों जो ऑप्शंस है ये पहले मैच में बिल्कुल फेल हुए थे, लेकिन अगर देखा जाए तो एस जुमे ने पहले मैच में दो रन आउट यानी स्टंपिंग जिसे कहते हैं निकाले थे, वहां से दोस्तों इसको चौदह चौदह पॉइंट में बारह बारह पॉइंट मिले थे। तो दोस्तों बाकी इसने भी उतनी बैटिंग तो नहीं की थी, लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपके लिए ये एफ इस बैग आपके लिए ठीक रहेगी। लेकिन दोस्तों अगर देखा जाए तो एस जुमे के साथ भी आप जा सकती हो, क्योंकि दोस्तों ये भी आपको पॉइंट दे, दे सकती है और साथ ही साथ दोस्तों आपको बैटिंग करते हुए भी नजर आ जाएगी। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर बैटिंग ऑप्शन की, तो बैटिंग ऑप्शन में भी यहाँ पर आपको दोस्तों उतने बड़े ऑप्शन तो नहीं मिलेंगे। यहाँ पर ऑलराउंडर डिपार्टमेंट और बॉलिंग डिपार्टमेंट दोस्तों ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ये मैच दोस्तों जो है ये आ, मतलब जिस ग्राउंड में खेला जाएगा वो दोस्तों बॉलिंग फ्रेंडली है, वो बॉलिंग को सपोर्ट करेगा। और साथ ही साथ दोस्तों आपको बताते चलूँ कि यहाँ पर ज़्यादा बॉलर्स चलते हैं और ऑलराउंडर्स चलते हैं। अगर आपके पास अच्छे ऑलराउंडर है, अच्छे बॉलर है, तो आप दोस्तों यहाँ पर अच्छी खासी अमाउंट विन कर सकते हो। दूसरी बात आपको मैं बताते चलूँ कि यहाँ का तापमान दोस्तों 20 डिग्री से आगे नहीं जाएगा। और दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पर बादल छाए रहेंगे, तो उस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर विकेटें ज़्यादा गिरने के चांसेस है और ऑलराउंडर डिपार्टमेंट काफ़ी चलने वाला है।
अगर वी एबोआ की बात करेंगे तो दोस्तों इसने पहले मैच में 22 रन का स्कोर किया, अभी तक एक ही एक मैच खेला है सभी ने। वही एस एजोमा ने दोस्तों सात रन का स्कोर किया, एम आईडोम्बो ने एक विकेट निकाला है पहले मैच में। वही दोस्तों इसके बावजूद जितने भी यहाँ पर नीचे प्लेयर्स ये पहले मैच में दोस्तों बिल्कुल फ्लॉप हो गए, कोई भी कुछ नहीं कर पाया। तो दोस्तों इनको फिर से खेलने का मौका मिलेगा, थोड़ा सा उधर इधर चेंज हो सकता है, बाकी दोस्तों सेम रहेगा। अगर आप दोस्तों यहाँ पर हेड टू हेड वगैरह खेलना चाहते हो तो केन्या वुमेन के साथ ही आपको जाना पड़ेगा। प्यारे दोस्तों देखा जाए तो एस वेटोटो ने पहले मैच में दोस्तों कोई मतलब ओपनिंग तो नहीं की, और ये दोस्तों ओपनिंग भी कर सकती है, ये काफ़ी अच्छी प्लेयर नहीं है दोस्तों। लास्ट मैच में इसने पांच विकेट निकाले और एक मेडन ओवर भी किया। दोस्तों ये मतलब एक मजाक नहीं है, पांच विकेटें निकाले इसने और साथ ही साथ एक मेडन ओवर भी किया। तो इसको मिले 180 पॉइंट्स के करीब इसको पॉइंट मिले। तो ये दोस्तों जो प्लेयरनी है एस वेटोटो, ये ओपनिंग भी करती है, इस बात को दोस्तों जहन में बिल्कुल रखना। और इसके बावजूद दोस्तों अगर मैं आपको बताते चलूं क्यों एबील क्यों एबील भी दोस्तों ज़्यादातर वन डाउन खेलती है, तो वन डाउन खेलने के साथ साथ अगर बात करेंगे जो फर्स्ट मैच था इनका, तो फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्होंने एक तो आई थिंक एक विकेट निकाला। एक विकेट निकालने के साथ साथ दोस्तों इसने 35 रन का स्कोर किया। क्यों एबील एक विकेट निकाला, 35 रन का स्कोर किया और एक मेडन ओवर भी किया, एक मेडन ओवर दोस्तों। तो याद रखना ये जो दोनों प्लेयर्स हैं इनको दोस्तों बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, ये टॉप क्लास प्लेयर्स है आपके लिए। और वही एम नेगोची की बात करेंगे, नेगोची के हवाले से अगर मैं आपको बता दूं तो नेगोची ने एक विकेट निकाला था पहले मैच में, तो नेगोची I am sorry दोस्तों इसने चौदह रन का स्कोर किया था, फोर्टीन रन का स्कोर किया था। वही बी इटम एक बेस्ट प्लेयर है दोस्तों नाइजीरिया की तरफ से, भले ही दोस्तों इसने पहले मैच में कुछ नहीं किया, लेकिन इसका जो प्रीवाइस ईयर रिकॉर्ड है तीन विकेटें तीन विकेटें, ये काफ़ी विकेटें लेकर निकालती है बैटिंग के साथ साथ दोस्तों ये बहुत विकेटें निकालती है। तो इस प्लेयर को इस मैच में दोस्तों एज ए कैप्टन लेना बहुत ही अच्छा रहेगा। और संडे की बात करेंगे, संडे के साथ आप जा सकती हो, बाकी मेरे को अंदाज नहीं है कि कोई भी प्लेयर यहाँ से चलेगा। अगर बात करेंगे बॉलिंग डिपार्टमेंट की, जे एफोसा और यहाँ पर ई वेता का, ये दोनों प्लेयर्स दोस्तों इस मैच के लिए फिर से अच्छे रहेंगे। अगर पहले वाले की बात करेंगे जे एफोसा, सात विकेट इस I am sorry सात रन इसने पहले मैच में स्कोर किया और दो विकेट भी निकाले, यानी दोस्तों ये भी एक ऑलराउंडर जैसी प्लेयर है। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं ई वेथा का इसने एक विकेट निकाला और इसके बावजूद दोस्तों कोई भी प्लेयर विकेट नहीं ले पाया। तो आप थर्ड विकेट मतलब थर्ड प्लेयर कोई भी ले सकते हो, सस्ते वाला या जो आपको मन करे उसके साथ आप जा सकती हो।
अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में आपको कितने प्लेयर लेने हैं। मेरे अंदाज से दोस्तों आपको चार प्लेयर लेने चाहिए। मैंने आपको पहले बता दिया कि यहाँ पर ज़्यादातर ऑलराउंडर डिपार्टमेंट चलने वाला है। देखा जाए तो यहाँ पर मैंने दोस्तों कीनिया वुमेन के तीन यहाँ पर लिए, तो मुझे लगता है कि एक को ड्रॉप करना चाहिए क्योंकि इनकी तरफ से तो फिर पांच बॉलर आएंगे, मतलब पाँचों तो ये ओवर नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए यहाँ पर हम एक को ड्रॉप करेंगे, वो है एफ ओडे मेम्बो। आप चाहो तो इसके साथ जा सकते हो, किसी दूसरे को ड्रॉप कर सकते हो। तो यहाँ पर हम कीनिया नाइजीरिया वुमेन की तरफ से एक प्लेयर को पिकअप करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर हमने एक को प्ले पिकअप कर लिया। तो आगे चलेंगे, यहाँ पर देखा जाए वी एबोगा और एस एजुम्बा और साथ ही साथ यहाँ पर और एक प्लेयर को पिकअप करेंगे क्यों अब्दुल अब्दुल कारानी। ये जो प्लेयर है दोस्तों नाइजीरिया की तरफ से, इसका रिसेंट जो फॉर्म है वो अच्छा है, लेकिन रिसेंट फॉर्म क्या, वो तो 2019-20 से कोई मैच कोरोना की तरह वजह से खेला नहीं इन्होंने, तो ये प्लेयर यहाँ से हम पिकअप करेंगे। अब बचा एक, तो वो यहाँ पर एस जामिया के साथ ही जाएंगे। तो दोस्तों ये रहा हमारा ग्रैंड लीग टीम। तो इस टीम में देखा जाए तो यहाँ पर विकेट कीपर सेक्शन में जामिया, वी एबोगरा और नाइजीरिया की बात करेंगे। नाइजीरिया की तरफ से दोस्तों एक तो यहाँ पर तीन, ये तो बैटिंग करेंगे ही करेंगे, और साथ ही साथ दोस्तों इनके मतलब तीन बैट्समैन लेने के साथ साथ इनके तीन बॉलर भी आ गए। ये देखिए दोस्तों, ये टीम इस तब काम करेगा अगर दोस्तों यहाँ पर कीनिया वुमेन ने पहले बैटिंग की। याद रखना ये टीम तभी काम करेगा अगर नाई कीनिया वुमेन ने पहले बैटिंग की। कीनिया वुमेन की तरफ से दोस्तों मैंने कितने यहाँ पर बैट्समैन लिए, बैट्समैन तो इनकी तरफ से मैंने छः, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बैट्समैन लिए। और बॉलिंग की बात करेंगे तो बॉलिंग ये तीन और ये करेंगे चार, तो ये बहुत ही अच्छा टीम बन गया। और कैप्टन की बात करेंगे तो कैप्टन आपके लिए अगर आप स्मॉल लीग हेड टू हेड खेलना चाहते हो तो इन दो पे आपको ज़्यादातर आज नज़रें टिकानी पड़ेंगी। और अगर आप ग्रैंड लीग पे मेरे अंदाज से आज टारगेट करना चाहते हो तो ये प्लेयर आपके लिए बिल्कुल ठीक रहेगी। फिलहाल दोस्तों मुझे यहाँ से दीजिए इजाज़त, हम मिलेंगे टेलीग्राम पे। जब तक के लिए bye bye, best of luck.